हलो फ्रेंड्स कैसे हूँ आप सब आशा करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे तो फ्रेंड्स आज मैं को शौर प्लांट लेकी आई हूँ थोड़े से मैंने पर्चेज किये हैं तो वो आज मैं आपको दिखाऊंगी यह देखिए एरो हैड प्लांट मनी प्लांट जे सभी की कट और देखिए जे बिगोनिया के फूल जे पिछले साल के हैं बहुत ही अच्छी तरह सरवाइब कर रहे हैं तो पीछे से मैंने इस प्लांट की पूलिंग करती थी तो जे देखिए कितने ग्रीन लीव्स निकले हैं इसके तो आईए मैं आपको दिखाती हूँ जो प्लांट ह हमने पर्चेज किये हैं यह देखिए है प्लांट मैंने एक पहले पर्चेज किया हुआ है और आज मैं एक और लेके आई हूँ क्यूंकि मुझे बहुत ही प्यारी लगती है ग्रोटन जे ऐसे हैं जैसे इस पर किसी कलर का शिर्काव किया गया हो तो जी देखिए जी है स्प लोटन है स्पैरिगस pero் और इसकी जो कोष्ट है वह मुझे पड़ी है 30 रूपीस की आफटन इसका तो नाम मुझे नहीं पता लेकिन इसकी कोष्ट मुझे मुझे लगता है थोड़ी मुझे मेहंगी पड़ी है इसकी जो कोष्ट है 120 रूपीज ने किले इसके लीवस कितने प्यारे हैं बहुत ही जूनीक से और यह है कलांचो का प्लांट मेरे पास पहले भी कलांचो के काफी प्लांट है लेकिन मुझे बहुत ही प्यारा लगा यह प्लांट काफी हेल्दी सा और इसकी जो कोस्ट है वो 50 रुपिस बड़ी है तो मुझे अच्छा लगा तो यह देखिए यह है पांडा फाइकस तो फ्रेंड इसकी मैं बंजाई बनाऊंगी जहां से इसे कट कर तो इसकी शत्री सी बन जाएगी तो बहुत ही प्यारी लगेगी यह देखिए यह मुझे 60 रुपिस का पड़ा है तो फ्रेंड यह देखिए मेरे पास स्नेक प्लांट तो बहुत हैं लेकिन यह छोटे वाला नहीं था तो आज मैं यह पर्चेज करके लाई हूं तो यह तो फ्रेंड जे देखिए हमारी आज की शॉपिंग अब मैं इसको रिपोट करूंगी तो आपको दिखाऊंगी कि मैंने कौन से पॉट में इसको लगाया है आज के लिए इतना ही थैंक्यू फ्रेंड हो सके तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब स्टूर कीजिएगा और आपक जो एक लाइक का बटन है वो हमें काफी अप्रिशोट करेगा थैंक्यू फ्रेंड्स